तो आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक स्लैशर हॉरर फिल्म जो कि 2005 में रिलीज की गई थी। इस फिल्म का नाम है House Of Wax, जिसको डायरेक्ट किया है याउमे कोरियत सेर्रा ने। ये फिल्म House Of Wax 1953 की रीमेक है, बट सिर्फ नाम के चलते स्टोरी बिल्कुल अलग है। और खास बात यह है कि 1953 वाली फिल्म खुद 1933 वाली mystery of the wax museum की रीमेक थी। इस फिल्म की IMDb rating है 5.3 स्टार्स आउट Of 10, लेकिन ट्रस्ट मी ये एक अंडररेटेड जेम है। दोस्तों, मैंने अभी अभी नेटफ्लिक्स की latest zombie horror film Alive को एक्सप्लेन किया है, जो कि अनदर अंडररेटेड फिल्म है। Link is in the description, do check it out. और हाँ, House Of Wax film को देखने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको Nostra Pro App के बारे में बताना चाहता हूं, जो कि एक sports fantasy prediction game app है इस आईपीएल सीजन के लिए। हालांकि इसके अंदर आपको ढेर सारे गेम्स का ऑप्शन मिलेगा, जैसे फुटबॉल, टेनिस, कबड्डी इत्यादि, बट हम क्रिकेट को एक एग्जाम्पल लेते हैं। आप इस ऐप को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में दिए गए कोड के जरिए आपको हंड्रेड रुपीज का साइन अप बोनस मिलेगा। और अगर आप खुद से हंड्रेड या उससे ज्यादा की राशि डिपॉजिट करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट कैशबैक मिलेगा। अब इस गेम के दो फॉर्मेट हैं, जहां पर पहला है प्रिडिक्शन फॉर्मेट, जिसके अंदर आपको क्रिकेट मैच से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और आपको बस सही ऑप्शन चूज करना है, जिससे आप पॉइंट्स बनाएंगे और कैश जीतेंगे। दूसरा फॉर्मेट है ड्रीम टीम का, जहां आपको मैच के लिए 11 बेस्ट प्लेयर्स चुनने हैं और फिर आपको उनकी परफॉर्मेंस के बेस पर पॉइंट्स मिलेंगे। जीती हुई राशि आप एकदम से ही पेटीएम या बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं, आपको पैन कार्ड की भी जरूरत नहीं है। चैनल पर नए हैं तो make sure you hit the subscribe button, like भी कर देना वीडियो को। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। फिल्म की शुरुआत होती है 1974 के एक सीन को दिखाते हुए, जहां पर एक औरत wax को उबाल रही थी ताकि वो एक मास्क बना सके, जिस दौरान हम उसके छोटे बेटे को एक हाई चेयर पर अपना ब्रेकफास्ट खाते हुए देखते हैं। बट तभी इस औरत का पति अपने दूसरे बेटे को भी ब्रेकफास्ट करने के लिए लेकर आता है, जो कि काफी ज्यादा गुस्सैल था। वो किसी के भी कंट्रोल में नहीं आ रहा था, जिसके चलते उसको इस हाई चेयर पर बेल्ट और टेप्स की मदद से बांधना पड़ता है, जिसके चलते उसके हाथ पर कुछ निशान भी आ गए थे। वो अपनी माँ के हाथ पर भी खरोंच देता है, जिससे उसकी माँ उसको एक जोरदार थप्पड़ मारती है। अब मूवी प्रेजेंट टाइम में आ जाती है, जहां पर हमारी मुलाकात छह यंगस्टर से होती है, जो कि एक football game देखने के लिए जा रहे थे।
So let's introduce them one by one. सबसे पहले आती है कार्ली जोन्स, जो कि एक एम्बिशियस लड़की होती है, जिसका प्लान था कि वो अपने स्मॉल टाउन बॉयफ्रेंड वेड के साथ में न्यूयॉर्क सिटी में सेटल हो जाएगी। बट वेड इस चीज को लेकर थोड़ा सा स्केप्टिकल था। उनको कार्ली की दोस्त पेज एडवर्ड्स ज्वाइन करती है, जिसका किरदार पेरिस हिल्टन ने निभाया है। वो थोड़ी परेशान थी एज उसका ऐसा मानना था कि शायद से वो प्रेग्नेंट है, बट वो इस बात को अपने बॉयफ्रेंड को नहीं बता सकती थी एज वो इस चीज से काफी ज्यादा पिस्ड ऑफ हो सकता था। पेज के बॉयफ्रेंड का नाम होता है ब्लेक, जो कि सबसे ज्यादा एक्साइटेड था इस football game के लिए। देन हमको दिखाया जाता है कार्ली का ट्विन ब्रदर निक जोन्स, जो कि बड़ा ही बैड एस पर्सन था, शॉर्ट टेम्पर्ड भी था। उनके घर वाले उसको बैड ट्विन और उसकी बहन को गुड ट्विन माना करते थे। देन फाइनली आता है निक का दोस्त डेल्टन, जो कि थोड़ा सा इमेच्योर था। अब ये सब निकल जाते हैं इस मैच को देखने, जहां पर हम एक ट्रूडीज House Of Wax का भी पोस्टर देख पाते हैं, जो कि ऑब्वियसली इस फिल्म का मेन फोकसिंग पॉइंट है। लेकिन होता यह है कि उनको आधे रास्ते में ही एक कैंप लगाकर रुकना पड़ता है, जहां पर वो खूब मस्ती मजाक करते हैं। डेल्टन इन सारे मोमेंट्स को अपने कैमरा के अंदर कैप्चर कर रहा था। इनको उस जंगल वाले एरिया से बहुत गंदी बदबू आती है, जिसको ये इग्नोर करते हैं। खैर उसी रात हम ये देख पाते हैं कि एक अनजान टो ट्रक उनके कैंप के सामने आकर उनकी आंखों के सामने हेडलाइट जलाकर खड़ा हो जाता है, जिसके चलते गुस्से में आकर निक एक बियर की बोतल से उसकी कार की एक हेडलाइट को डैमेज कर देता है और फिर वो अनजान व्यक्ति वहां से चला जाता है, जिसके चलते वो सब भी रिलैक्स होकर सो जाते हैं। रात को सोते टाइम कार्ली की आंख खुलती है और वो नोटिस करती है कि कोई ना कोई वहां पर है जो उनको देख रहा है। हम ऑडियंस को नजर आता है कि उस व्यक्ति ने डाल्टन का कैमरा ले लिया था, जिससे वो उनको शूट कर रहा था। खैर वेड आकर उसको अपने साथ में ले जाता है और नेक्स्ट डे जब ये सब वहां से निकलने की कोशिश करते हैं तो वेड ये देखता है कि उसकी कार का फैन बेल्ट किसी ने खराब कर दिया है, जो कि वही व्यक्ति होगा जो कि उनको रात को रिकॉर्ड कर रहा था। डेल्टन अपने कैमरा के लिए भी काफी ज्यादा परेशान था। कार्ली और पेज फ्रेश होते टाइम जंगल में फिर से उसी गंदी बदबू को नोटिस करते हैं, जिसका पीछा करते करते वो लोग एक लार्ज डिच के पास पहुंच जाते हैं, जहां पर ढेर सारे मरे हुए जानवर थे और उस डिच के अंदर कार्ली गिर जाती है, जो कि बहुत ही डिस्गस्टिंग सीन था। वो चिल्लाना शुरू कर देती है, बट तभी वहां पर वेड और निक आकर उसको बचा लेते हैं। ये स्मेल जो उनको आ रही थी वो वहीं से थी। अचानक से वहां पर एक अनजान व्यक्ति एक मरे हुए डियर को लेकर आता है, जो कि उसको वहां पर फेंक देता है। कार्ली को उस डिच के अंदर एक हाथ दिखा था, जिससे वो बहुत तेज चिल्लाई थी, बट ये अनजान व्यक्ति उस हाथ को निकालता है जो कि एक प्रॉप था, यानी कि एक कठपुतली। वो बहुत ही गंदे तरह से हंसता है और कार्ली को कपड़े बदलते हुए बहुत ही गंदी नजरों से देखता है। वो अपना नाम लेस्टर बताता है और कार्ली वेड को आसपास के टाउन Ambrose तक लिफ्ट देने को कहता है, एज वहां पर फैन बेल्ट मिल सकता था।
और बाकी सारा ग्रुप फुटबॉल गेम देखने के लिए चला जाता है, लेकिन वो सब एक ट्रैफिक जैम में फंस जाते हैं और डिसाइड करते हैं कि वो वापस कैंप साइट पर जाकर वेड और कार्ली के वापस आने का इंतजार करेंगे। टो ट्रक के अंदर वेड और कार्ली डीपली क्रीप्ड आउट हो जाते हैं एज लेस्टर के पास एक नाइफ था और वो कार्ली को बहुत ही गंदी नजरों से देख रहा था। वो दोनों अनकंफर्टेबल होकर रास्ते में ही उतर जाते हैं और एक जगह क्रॉस करके उनको टाउन मिल जाता है। वो टाउन बिल्कुल खाली सा दिखता है और उस टाउन को वो गोस्ट टाउन कहकर बुलाने लगते हैं। उन दोनों को उस आदमी पर शक करने के लिए अफसोस होता है, लेकिन यह अफसोस थोड़ी ही देर में डर में बदलने वाला था। वो एक चर्च में जाते हैं जहां पर काफी सारे लोग थे और तभी एक बो नामक इंसान वहां से बाहर आता है और उन पर गुस्सा करता है। बो का ये कहना था कि उसका कोई करीबी गुजर गया है और उसका एक पेट्रोल पंप भी है जहां पर उनको फैन बेल्ट मिलने की उम्मीद थी, तो वो उन दोनों को 30 मिनट बाद आने को कहता है। वहां से जाते टाइम उनको एक घर के अंदर कोई औरत दिखती है जो कि अपने घर से उनको झांक रही थी। कार्ली अब पेज को फोन करती है कि वो उन दोनों को ही आकर 30 मिनट्स में पिकअप कर लें। वो उसको बताती है कि वो दोनों रोड के एंड पर Ambrose नाम के टाउन में है, which is very easy to find. खैर टाइम पास करने के लिए वो दोनों ही House Of Wax के अंदर चले जाते हैं जो कि उस टाउन की शान था किसी जमाने में। उस पर क्लोज का टैग था, बट वेड एक्साइटमेंट में कार्ली के साथ अंदर चला जाता है। हम इस म्यूजियम के बेसमेंट के अंदर में ये देखते हैं कि वहां पर कोई ना कोई था जो कि wax के पुतले बना रहा था। इन दोनों को म्यूजियम के अंदर ढेर सारे wax से बने हुए पुतले दिखते हैं जो कि दिखने में बहुत ही ज्यादा रियल लग रहे थे। वहां पर हर चीज के पीछे विंसेंट का नाम लिखा था, मीनिंग कि ये सब विंसेंट ने बनाया था। वहां पर एक डॉग भी था जो कि बिल्कुल पुतले जैसा लग रहा था, बट वेड उसको जिंदा देखकर शॉक्ड हो जाता है। खैर अब कार्ली को कोई डरावना व्यक्ति बाहर से अंदर झांकते हुए नजर आता है, जिसको वेड चेक करने के लिए बाहर जाता है, बट वहां पर कोई भी नहीं होता और कार्ली डरते हुए वहां से बाहर भाग जाती है। वेड और कार्ली अब बो को गैराज में मिलते हैं और 15 इंच की जगह 16 इंच वाला फैन बेल्ट लेकर जाने लगते हैं। उन्होंने उसके लिए वहां पर पैसा भी रख दिया था, बट तभी अचानक से ही वहां पर बो आ जाता है और उनको वहां से जाने से रोक लेता है। उसका ये कहना था कि उसके घर के अंदर 15 इंचेस वाला फैन बेल्ट भी है, तो वो दोनों उसके साथ जाने लगते हैं। अब यहाँ पर वेड और कार्ली को लेने के लिए आना तो ब्लेक और पेज को था, बट ब्लेक का रोमांटिक मूड था जिसके चलते वो डेल्टन और निक को भेज देता है। अब शाम हो जाती है और कार्ली वेड बो के साथ उसके घर के पास पहुंच जाते हैं, जिस बीच उसने उनको ट्रूडीज House Of Wax की एक कहानी सुनाई कि ये सिनक्लेयर्स नाम के लोगों का था। अब डॉक्टर विक्टर सिनक्लेयर और उसकी वाइफ ट्रूडी सिनक्लेयर Ambrose आए, जब विक्टर को पेशेंट्स के ऊपर गलत एक्सपेरिमेंट्स करने की वजह से निकाल दिया गया था। Ambrose में आने के बाद में विक्टर की बीवी ट्रूडी ने wax फिगर्स को बनाने का एक पैशन ढूंढ लिया था, लेकिन वो बीमार पड़ गई और मारी गई। डिप्रेशन में आकर विक्टर ने भी सुसाइड कर लिया, जिसके चलते उनके बच्चे अनाथ होकर रह गए। खैर अब कार्ली तो बाहर उसके ही ट्रक में वेट करती है, लेकिन वेड अंदर वॉशरूम यूज करने चला जाता है।
जिस दौरान वो ये डिस्कवर करती है कि ये ट्रक तो वही है जो उस दिन रात को कैंप साइट पर आया था, एज उसकी एक हेडलाइट टूटी हुई थी। वो समझ जाती है कि वो गलत आदमी है। वो ब्लेक को भी फोन करती है कि यहाँ पर आखिर हो क्या रहा है, लेकिन ब्लेक तो रोमांस करने में बिजी था और वो मैसेज उसके वॉइस मेल में चला जाता है। अब वो जोर जोर से हॉर्न बजाकर वेड को बाहर बुलाने की कोशिश करती है, बट तभी घर के अंदर की सारी लाइट्स बंद हो जाती हैं और एक इंसान जिसका चेहरा wax मास्क का था वो आकर वेड के पैर को बुरी तरह से घायल कर देता है। उसकी चेस्ट में स्टैब कर दिया जाता है और वो बेहोश हो जाता है। अब वो बाहर आता है और अपनी असली इंटेंशंस को शो करता है और वो कार्ली का पीछा करने लगता है। कार्ली उससे बचते बचते पहुंच जाती है उसी चर्च में जहां पर उसको ये उम्मीद थी कि वहां पर उसकी कोई हेल्प करेगा, but to her shock church के अंदर सभी के सभी लोग wax से बने हुए थे। बट उससे भी ज्यादा शॉकिंग ये था कि एक फिगर का हाथ ही उखड़ कर आ जाता है, which was flesh and bones, meaning कि ये असली लोग थे जिनको wax में तब्दील कर दिया गया था और इसमें बो मिला हुआ था, बट दूसरा आदमी कौन था काफी सस्पेंस है, जानने के लिए आगे देखते रहिए। खैर कार्ली बो से ज्यादा देर तक छुप नहीं पाती और वो उसको इवेंचुअली पकड़ लेता है और अपने गैस स्टेशन के बेसमेंट के अंदर जाकर उसको बंद कर देता है। वो उसके लिप्स को ग्लू से बंद कर देता है, which was very intense. Meanwhile हमको वही मास्क पहना हुआ व्यक्ति नजर आता है जो कि वेड को बेसमेंट में ले जाता है और उसके घावों को स्टिचेस देता है। देन वो उसके चेहरे के सारे के सारे हेयर को wax की मदद से हटा देता है। वेड को कुछ इंजेक्शंस दिए जाते हैं और उसको एक चेयर पर बैठा दिया जाता है और उसको अच्छे से कैप्चर करके गरम गरम wax डाल दिया जाता है, जो कि बहुत ही दर्दनाक सीन था। आई I mean mean, वो जिंदा था और इस व्यक्ति ने उस जिंदा इंसान को wax का जीता जागता पुतला बना दिया था। अब आप सोच रहे होंगे कि ये है कौन, तो दोस्तों ये व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि बो का भाई विंसेंट है। अब निक और डेल्टन Ambrose में पहुंच जाते हैं जहां पर वो अपने दोस्तों को अलग-अलग होकर ढूंढने लगते हैं। निक के सामने ही बो अपने गैस स्टेशन से बाहर आता है जहां पर कार्ली कैद थी। वो उससे कार्ली के बारे में भी पूछता है, बट वो उससे ये कह देता है कि यहाँ पर उसने किसी को भी नहीं देखा है, जो कि निक के लिए थोड़ा सा अजीब था। कार्ली खुद को छुड़वा के एक नाली से अपनी उंगलियां बाहर निकालती है ताकि निक का ध्यान उसकी तरफ जाए, बट बो उसकी एक उंगली ही काट देता है और निक वहां से जाने लगता है। बट मौके को ना छोड़ते हुए कार्ली अपने होठों को किसी तरह से खोलती है, विच वॉज वेरी पेनफुल, और वो चिल्लाती है जिससे निक सतर्क हो जाता है और बो का वार मिस हो जाता है। निक पूरे गैस स्टेशन को अंदर से ही लॉक कर देता है और बो बाहर ही रह जाता है। निक कार्ली को फ्री कर देता है। दोनों ही अब बाहर आ जाते हैं तो बो उनको कहीं भी नजर नहीं आता। जिस बीच वो ये देखते हैं कि वेड और उसको जो औरत दिखाई दी थी असल में वो एक wax की पुतली थी। वो एक मैकेनिज्म से बंधी हुई थी जो कि बस पर्दा हटाती, जिससे वहां आने वाले लोगों को ये लगता होगा कि ये लोग यहाँ पर रहते हैं, जो कि बो का ही करा धरा था। ये पूरा टाउन खाली था, मीनिंग कि सारे के सारे लोगों को जिंदा ही wax का पुतला बना दिया गया था, जो कि इवेंचुअली मर गए थे।
दूसरी तरफ डेल्टन सीधा House of Wax में चला जाता है, जहां पर उसको वेड का पुतला पियानो के पास बैठा मिलता है। वो असली वेड था जो कि जिंदा था। डेल्टन उसकी मदद करने की कोशिश करता है, बट उस Wax के साथ साथ उसकी स्किन भी उतरने लगती है, जिसको देखते ही डेल्टन डर जाता है। और जब वेड को इस चीज का एहसास होता है तो वो शौक से मर जाता है। वहां पर अब विंसेंट आ जाता है, जिससे डर के डेल्टन बेसमेंट में गिर जाता है और विंसेंट उसका गला ही काट देता है, जिससे डेल्टन की भी मौत हो जाती है। हमको अब कैंप साइट दिखाई जाती है जहां पर ब्लेक और पेज रोमांस कर रहे थे और पेज ब्लेक को अपनी प्रेगनेंसी के बारे में बताना चाहती थी, लेकिन तभी बाहर रखा हुआ म्यूजिक बॉक्स रुक जाता है। तो ब्लेक जब बाहर जाकर देखता है तो उसको कार्ली का वॉइस मैसेज मिलता है जो कि उसने बहुत पहले भेजा था। बट तभी वहां पर विंसेंट आ जाता है जो कि ब्लेक को जान से मार देता है और उसके बाद में एक करारी फाइट होती है जिसके अंदर वो पेज को भी एक मेटल पोल से जान से मार देता है एंड then वो उसको डेल्टन के कैमरा से रिकॉर्ड करता है, मीनिंग कि उस रात विंसेंट ही यहाँ पर आया था। असल में यहाँ पर सीन ये था कि बो विंसेंट को बाहर निकलने नहीं देता था, तो हो सकता है कि विंसेंट चुपके से बाहर आ गया होगा। मीनवाइल टाउन के अंदर निक और कार्ली एक हंटिंग वाली शॉप के अंदर जाकर वहां से कुछ हथियार ले लेते हैं, जिस दौरान बो उन पर गोलियां चलाने लगता है। बट वो एक थिएटर में जाकर छुप जाते हैं जहां पर बहुत सारे Wax के पुतले थे और वो दोनों भी उन्हीं में बैठकर घुल मिल जाते हैं, जिस दौरान बो उनको ढूंढता है बट किसी तरह से निक उसके ऊपर एरो का वार करके उसको बेहोश कर देता है और वो दोनों ही वहां से सीधा जाते हैं उसके घर पर, जहां पर वेड को Wax के पुतले में बदल दिया गया था। कार्ली वहां पर एक फोटो देखती है जिसके अंदर दो बच्चे एक साथ जुड़े हुए थे जो कि कोई और नहीं बल्कि विंसेंट और बो थे। खैर अब अचानक से ही वहां पर घायल बो भी आता है जो कि एरोस को अपने चेस्ट और हाथ से बाहर निकालता है। He was in lot of pain. ये दोनों ही छुप जाते हैं और तभी वहां पर विंसेंट ब्लेक और पेज की डेड बॉडी को लेकर आ जाता है। उन दोनों ही भाइयों की कॉन्वर्जेशन को हम सुनते हैं और अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। इस कॉन्वर्जेशन के दौरान हमको ये पता चलता है कि यही दोनों हैं विक्टर और ट्रूडी सिनक्लेयर के बेटे। शुरुआत में जो सीन हमको दिखाया गया था तो वो विक्टर और ट्रूडी थे जो कि बो और विंसेंट को संभाल रहे थे। गुस्से वाला बच्चा बो था और ये चीज हम उसके हाथों पर पड़े हुए निशानों से जान सकते हैं। यहाँ पर विंसेंट शांत वाला बच्चा था। अब जो बो था वो शैतान और क्रूअल था। विंसेंट बहुत ही अच्छा इंसान था और वो बस अपनी माँ के Wax स्कल्पचर्स का काम आगे बढ़ाना चाहता था। बट बो ने उसको लोगों को मारना सिखाया और लाइव लोगों के Wax के पुतले बनाने को कहा। बो एक किस्म का साइको था, उसी ने विंसेंट को मैनिपुलेट किया था। अब कार्ली को एक न्यूज़पेपर कटिंग भी दिखी थी जिसके अंदर लिखा गया था कि उनके पिता विक्टर ने ही उन दोनों पर एक ऑपरेशन किया था जिससे उन दोनों को ही अलग किया गया, जिससे विंसेंट का चेहरा डिसफिगर्ड हो गया था और बो के दिमाग के अंदर खुराफाती चीजें आने लगी थीं बचपन से ही। He was mentally unstable. इसी सर्जरी के कारण से उसको हॉस्पिटल से बाहर निकाल दिया गया था एज उस टाइम पर ये सब करना अलाउड नहीं था। खैर, अब कार्ली और निक बेसमेंट में जाते हैं, जहां पर उनको पूरे टाउन के इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस दिखते हैं, जिनको वो ऑन ऑफ करने लगते हैं तो पूरा का पूरा टाउन जगमगाने लगता है, जिससे वो ये समझ जाता है कि वो दोनों बेसमेंट के अंदर हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते ही निक को डेल्टन का wax का पुतला मिलता है, जिसको छूते ही उसकी गर्दन धड़ से अलग हो जाती है, जिससे वो दोनों बहुत ही ज्यादा दुखी थे। लेकिन तभी वहां पर आ जाता है विंसेंट, जो कि उनको मारने की कोशिश करता है और वहां पर निक आग लगाकर उसको अपने पास आने से रोकता है और वहां से वो दोनों भाग जाते हैं और सीधा House Of Wax में पहुंच जाते हैं। यानी कि ये घर House Of Wax से जुड़ा हुआ था, वहां सब कुछ रियल Wax का था। कार्ली को वहां पर वेड का पुतला दिखता है, जिसको देखकर वो बहुत ही ज्यादा रोने लगती है, लेकिन तभी वहां पर बो आता है और उन पर हमला करता है। अब उनके दूसरे घर में निक ने एक फायर स्टार्ट कर दी थी, जो कि फैलते फैलते House Of Wax में भी आ जाती है और पूरा House Of Wax पिघलने लगता है। बो निक को ओवर पावर कर देता है, लेकिन तभी कार्ली आती है और उसको बुरी तरह से मार देती है। विंसेंट अभी जिंदा था और जब वो बो की इस हालत को देखता है, वो सीधा कार्ली को मारने के लिए दौड़ने लगता है। कार्ली विंसेंट को काफी समझाती है कि उसके भाई ने उसका गलत फायदा उठाया है और वो अभी भी सब ठीक कर सकते हैं, लेकिन तभी वहां पर निक आता है और उनकी लड़ाई होती है, जिस दौरान हम विंसेंट का डिसफिगर्ड चेहरा भी देखते हैं। कार्ली निक के पैर में लगे हुए चाकू से सीधा विंसेंट को मार देती है और उसको नीचे फेंक दिया जाता है, जहां पर वो सीधा अपने भाई बो के ऊपर गिरता है। वो दोनों फिर से एक साथ जुड़ जाते हैं जैसे वो बचपन में थे, which was very nice reference. अब वो दोनों ही Wax के अंदर धंसने लगते हैं, एज घर में आग लग गई थी और सब कुछ पिघल रहा था। कार्ली और निक किसी तरह से वहां की दीवार को खोदकर बाहर आते हैं और पूरा का पूरा घर जलकर पिघल जाता है। अगले दिन पुलिस और मीडिया वहां पर आती है, पर उनको पता चलता है कि ये टाउन पिछले दस साल से अबैंडन्ड था, इसलिए ही ना तो ये मैप पर था और ना ही किसी को इसके बारे में पता था। इसलिए ये दोनों भाई बचे हुए थे, एज इनके बारे में किसी को भी पता ही नहीं था। अब एम्बुलेंस के अंदर कार्ली और निक डेल्टन के कैमरा के साथ में जा रहे होते हैं कि तभी शेरिफ को इस फैमिली की डिटेल मिलती है कि विक्टर के दो बेटे नहीं बल्कि तीन बेटे थे। जी हाँ, और तीसरा बेटा कोई और नहीं बल्कि वही था जो कि कार्ली और वेड को लिफ्ट देकर इस Ambrose टाउन तक लेकर आया था, यानी कि लेस्टर। अंत में कार्ली और निक को दिखता है कि लेस्टर विंसेंट के डॉग के साथ में बैठा हुआ था और हंस रहा था। वो दोनों ही समझ जाते हैं कि यही उनका तीसरा भाई है जिसका इन सब में कोई भी हाथ नहीं था, एज उसके रास्ते अपने भाइयों से बिल्कुल अलग थे। और बूम, फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी House of Wax 2005 film की कहानी। उम्मीद करता हूं कि आपको फिल्म अच्छी लगी होगी और ये one of the most underrated remake है 1953 वाली फिल्म का। आई I mean mean, मुझे पर्सनली ये वाली फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई। इसके अंदर थ्रिल था, हॉरर था, क्रीपी विंसेंट, क्रेजी डॉक्टर, एक ठरकी लेस्टर, House Of Wax का आग लगने पर पिघलना विच इज वेरी रियल, पुतले के अंदर से इंसानों का मांस और हड्डियां दिखना, अनसेटलिंग सा माहौल, पेरिस हिल्टन की मौत वाला सीन और बो विंसेंट का अंत में फिर से जुड़ जाना। एंड मेरी रिकमेंडेशन है कि आप इस रीमेक को एक बार जरूर देखें, एज स्टोरी काफी अलग है 1953 वाली फिल्म से। बात करें फिल्म की कहानी की तो सब कुछ स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन जिस तरह से इसको प्रेजेंट किया गया है वो बहुत अच्छा है। यहाँ पर जो पत्ते हैं वो धीरे धीरे खुलते हैं विच इज वेरी नाइस. बस अंत में एक डाउट सा रह जाता है कि विक्टर का जो तीसरा बेटा है वो इन सब में इंक्लूडेड था या फिर नहीं। एज वो वेड और कार्ली को Ambrose टाउन तक लाया, जिससे एक डाउट पैदा होता है कि वो इन सब में मिला हुआ था। बट फिर एक और बात है कि अगर वो इन सब में शामिल होता तो वो अपने भाइयों की हेल्प करता। हमने उसको किसी भी चीज में इन्वॉल्व होते हुए नहीं देखा। हो भी सकता है कि उसका काम बस वहां तक लोगों को लाना होगा, उसके बाद उसका कोई भी इन्वॉल्वमेंट ना हो, एज उसने उसको Ambrose टाउन तक छोड़ा और फिर वो वहां से चला गया। खैर हू नोज। यहाँ पर मैंने आपको एक बात बताई थी कि कार्ली को अच्छा और निक को बुरा समझा जाता था। असल में डाल्टन ने एक कार चुरा ली थी जिसका इल्जाम निक ने खुद पर ले लिया था और तब से ही कार्ली उसको गलत समझने लगी थी। बट असल में निक अपनी बहन से बहुत प्यार करता था। अब बात करते हैं एक इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में। इस पूरे टाउन को इन्होंने फ्रॉम स्क्रैच बनाया था जस्ट फॉर दिस फिल्म। बहुत ही अंडररेटेड मूवी है ये और 1953 वाले पार्ट की वजह से क्रिटिक्स ने इसको कम रेटिंग दी है। पता नहीं क्या फूक कर इस फिल्म को रेट किया था। I mean this film is really a hidden gem. इस फिल्म में एक बैक स्टोरी थी, सस्पेंस अच्छा रखा गया, कॉमेडी थी, romance, thrill, horror. House of wax का नाम था तो असल में सब कुछ प्रॉपरली दिखाया गया। खैर आप सभी का इस बारे में क्या ख्याल है, do let me know in the comment section. Video पसंद आई हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।